Bajaj Platino के बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। Bajaj कंपनी Bajaj की जो platino है, इस गाड़ी को इंडिया में मैन्युफैक्चर करती है पुणे के प्लांट में, लेकिन जो platino है ये गाड़ी आपको इंडिया में नहीं मिलती है। खैर platino और प्लेटिना दोनों बाइकें सेम है। कोलंबिया में Bajaj कंपनी प्लेटिना को platino के नाम से सेल करती है, तो ये आपका डाउट मैं पहले क्लियर कर दे रहा हूँ। लेकिन जो प्लेटिना है ये गाड़ी आपको इंडिया में मिल जाती है दो डिस्प्लेसमेंट के साथ, एक आता है 110 सीसी और एक आता है 100 सीसी। लेकिन जो प्लेटिना है ये गाड़ी इंडिया में 125 सीसी बनती है, लेकिन इंडिया के लिए नहीं बनती है। फाइनली जो है अपडेट निकल के आ चुकी है कि Bajaj कंपनी जो है प्लेटिना को इंडिया में लॉन्च करने वाली है 125 सीसी में, और प्लेटिना में आपको काफ़ी सारे नए changes मिलने वाले हैं 125 सीसी में, जिससे कि गाड़ी की सेल फिगर काफ़ी अच्छी निकल के आने वाली है। बात करते हैं आने वाली नई platino 125 के इंजन के बारे में। भाई प्लेटिना platino दोनों सेम है, वो आप समझ लेना। तो बाइक का जो इंजन है वो आपको 124 सीसी का सिंगल सिलेंडर एयर कूल्ड मिल जाएगा और ये गाड़ी आपको पाँच गियर के साथ मिलेगी। बाकी जो है गाड़ी में आपको लगभग मिलेगा साठ पैंसठ का माइलेज और जो स्पीड निकल के आएगी वो आपको लगभग 110 के ऊपर देखने को मिलेगी, लेकिन आपको उसके लिए झुकना पड़ेगा। और प्लेटिना जो है लगभग आपको 12 bhp का पावर देगी और जो टॉर्क है वो आपको लगभग 11 एनएम के आसपास तक का देखने को मिल जाएगा। साथ ही प्लेटिना में आपको मिलेगा फ्रंट में डिस्क, जो कि आपको लगभग 280 mm के आसपास तक की मिल सकती है, छोटी भी मिल सकती है। पीछे आपको मिल जाएंगे 130 mm के ड्रम ब्रेक्स। बाकी जो है प्लेटिना में आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। एक ऑप्शन आएगा जिसमें कि आपको मिल जाएगा डिस्क प्लस सीबीएस और एक ऑप्शन आपको मिलेगा डिस्क प्लस ABS. तो आपको ये दो वेरिएंट देखने को मिलेंगे। भाई platino 125 में आपको ड्रम ब्रेक का भी वेरिएंट मिल सकता है, जैसा कि आपको प्लेट सिटी बाई जो 125 आती है उसमें भी आपको मिलता है ड्रम का वेरिएंट, और जो Bajaj की पल्सर है 125 उसमें भी आपको ड्रम का वेरिएंट मिल जाता है। तो भाई प्लेटिना में भी आपको ड्रम का वेरिएंट मिलेगा 125 सीसी में। बाकी जो है प्लेटिना में अब आपको 125 सीसी में फुली एलईडी का हेडलैम्प मिलेगा। साथ ही जो डीआरएल्स हैं वो भी आपको एलईडी के मिलेंगे और उनकी जो प्लेसमेंट है वो आपको बिल्कुल ही नई मिलेगी। और प्लेटिना में आपको मिलेगा हजार्ड लाइट का फीचर, क्योंकि भाई स्प्लेंडर में आता है तो इस गाड़ी में तो आना ही पड़ेगा। बाकी जो है इसका जो मीटर कंसोल है वो आपको मिलेगा फुली डिजिटल। जी हाँ भाई, प्लेटिना में आपको डिजिटल मीटर मिलेगा, जो आपको मिल जाता है मीटर कंसोल पल्सर लाइनअप में, वही आपको मीटर कंसोल मिलेगा platino 125 में। बाकी जो है गाड़ी में आपको मिल जाएगी सिंगल पीस में सीट और जो ग्रैब रेल्स हैं वो आपको स्प्लिट के कंपनी ऑफर कर सकती है, खैर वो मैटर नहीं करता है। बाकी जो बाइक का चेन कवर है वो आपको प्लास्टिक का मिलेगा, लेकिन वो आपको सील्ड मिलेगा। साथ ही भाई फ्रंट में आपको मिल जाएगा सस्पेंशन टेलीस्कोपिक का, और पीछे आपको मिलेगा ट्विन शॉक एब्जॉर्बर। बाकी जो है गाड़ी में आपको मिल जाएंगे ट्यूबलेस टायर और जो व्हील का साइज है वो आपको 17 इंच का कंपनी ऑफर कर देगी। फ्रंट में आपको टायर मिलेगा 90 सेक्शन का और पीछे आपको टायर मिलेगा 100 सेक्शन का और टायर्स काफ़ी अच्छी ग्रिप आपको प्रोवाइड करा देंगे। बाकी जो है गाड़ी में आपको नए कलर्स, नए ग्राफिक्स कंपनी डेफिनेटली लॉन्च करके देगी और ये गाड़ी आपको मौजूदा प्लेटिना 110 से काफ़ी ज़्यादा हैवी लगेगी। यहाँ तक का भाई टैंक पे आपको टैंक फ्लैप वगैरह कंपनी लॉन्च करके दे सकती है और जो ब्रांडिंग है प्लेटिना की और 125 की ये आपको थ्री में दिखने को मिल जाएगा। और भाई उम्मीद तो ये भी है कि bajaj की जो प्लेटिना है भाई इंडिया की जानी मानी बाइक, इसमें भी आपको कंपनी सीएनजी ऑफर कर सकती है, क्योंकि भाई bajaj की जो फ्रीडम है वो नई बाइक है और लोग उस पर ट्रस्ट नहीं कर रहे हैं। अगर bajaj कंपनी अपनी पल्सर 125 में और platino 125 में सीएनजी देगी तो डेफिनेटली अच्छी पावर फिगर और अच्छी परफॉर्मेंस और अच्छी सेल फिगर निकल के आ जाएगी। बाकी जो गाड़ी का प्राइस है ना platino 125 का ऑन रोड आपको लगभग मिलेगा 1.10 लाख रुपीज़ के आसपास तक का। एक्स शोरूम बाई गाड़ी में आपको नई फेयरिंग, नया ब्रेक, नया लाइट, नया मीटर, सब कुछ आपको नया मिलेगा। और प्लेटिना जो भाई ये गाड़ी आपको 125 सीसी के साथ दिवाली के आसपास तक का लॉन्च होती हुई मिल सकती है। तो आप लोग भाई चाहो तो वेट कर लेना आने वाली नई Bajaj Platino 125 का। बाकी यार भाई जो वीडियो है लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।